नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज दो अट्ठाईस मई 2023 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की सभी ताज़ा खबरें। देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। संघर्ष से अलग पहचान बनाने वाली 31 हस्तियों को मिला हिमाचल आइकन्स अवार्ड। अपने संघर्ष से दूसरों के लिए मिसाल बनी प्रदेश की 31 हस्तियों को अमर उजाला हिमाचल आइकॉन्स 2023 समारोह में सम्मानित किया गया। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने इस मौके पर Amar Ujala Himachal icons 2023 coffee table book का भी विमोचन किया। नीति आयोग की बैठक में मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने केंद्र से मांगे एनपीएस के नौ हज़ार दो सौ बतालीस करोड़। नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की। मुख्यमंत्री ने राज्य पर अगले तीन वर्षों के लिए बाहरी सहायता प्राप्त करने की सीमा हटाने और पहले की स्थिति बहाल करने का भी आग्रह किया। हिमाचल वेदर बर्फबारी से मनाली लेह मार्ग पर बारालाचा में फंसे 250 लोगों को सुरक्षित बचाया। मनाली लेह मार्ग पर में बर्फबारी के कारण फंसे करीब 400 से अधिक वाहनों और उनमें सवार करीब 250 से ज़्यादा लोगों को सुरक्षित बचा लिया गया है। फंसे ट्रकों को निकालने के लिए शनिवार देर शाम तक बचाव अभियान चलाया गया। शिमला न्यूज़ नाबालिग युवक का शव लेकर एनपीएस कार्यालय के बाहर धरने पर बैठे परिजन जमकर हुआ हंगामा। परिजन देर रात तक एसपी कार्यालय के बाहर शव रखकर प्रदर्शन करते रहे। इस दौरान पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। परिजनों ने आरोप लगाया कि अभिषेक की हत्या हुई है। लापता सतारह वर्षीय अभिषेक का शव मिलने के मामले पर शनिवार को शिमला के एसपी कार्यालय के बाहर जमकर हंगामा हुआ। साइबर क्राइम, साइबर अपराध के लिए नए नए लुभावने तरीके अपना रहे शातिर, ऐसे कर रहे ठगी, लोगों से ठगी। अतिरिक्त पुलिस अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक भूपेंद्र सिंह नेगी ने कहा कि आजकल साइबर अपराधी विद्यार्थियों और हर उम्र के लोगों को फंसाने के लिए नए नए लुभावने तरीकों को अपना रहे हैं। अपने जाल में फंसाकर साइबर ठग पैसों की ठगी करते हैं। ऊना न्यूज़ होटल के आठ कमरे बुक करवाकर शातिर ने चुरा ली दो लाख की एलईडी और बेडशीट। प्रदेश के ऊना जिले के बंगाणा बाजार स्थित एक होटल में कमरा लेने के बहाने उत्तर प्रदेश के शातिर ने आठ कमरों में लगी एलईडी चुरा ली। शातिर ने कमरों में बेड पर बिछी चादरों पर भी हाथ फेर दिया। शिमला न्यूज़ रेणुका ठाकुर ने गाँव की गलियों में सीखा क्रिकेट खेलना, पुराने दिनों को याद कर हुई भावुक तस्वीरें आप देख सकते हैं। शिमला जिले के रोहड़ू की चिड़गांव के यंग स्पोर्ट्स क्लब के तत्वावधान में ग्रामीण स्तरीय क्रिकेट स्पर्धा में शनिवार को भारतीय क्रिकेट टीम की स्टार खिलाड़ी और हिमाचल की बेटी रेणुका ठाकुर बतौर विशिष्ट अतिथि के रूप में मौजूद रही।
धर्मशाला पवन खेड़ा बोले, नए संसद भवन के उद्घाटन पर राष्ट्रपति को न बुलाना संविधान की नींव पर हमला। शनिवार को धर्मशाला में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान खेड़ा ने कहा कि राष्ट्रपति सदन में चुन, चुना गया देश का पहला नागरिक है। शिमला न्यूज़, उच्च शिक्षा विभाग ने एक सौ इक्यानवे हेडमास्टर और पैंसठ प्रवक्ता पदोन्नत कर बनाए स्कूल प्रिंसिपल, जो कि शिक्षकों के लिए खुशखबरी की न्यूज़ है। प्रदेश उच्च शिक्षा विभाग ने एक सौ इक्यानवे हेडमास्टर और पैंसठ प्रवक्ता पदोन्नत कर स्कूल प्रिंसिपल बना दिए हैं। इन्हें प्लेसमेंट के आधार पर पदोन्नति दी गई है। पदोन्नत हेडमास्टरों और प्रवक्ताओं को प्रिंसिपल बारे, प्रिंसिपल के पद वाले वित्तीय लाभ नहीं मिलेंगे। एनपीए मामला, एनपीए पर मंत्री के साथ बैठक बेनतीजा, सोमवार से डेढ़ घंटा हड़ताल करेंगे डॉक्टर। हिमाचल प्रदेश चिकित्सा अधिकारी संघ की बैठक शनिवार को स्वास्थ्य मंत्री कर्नल डॉक्टर धनीराम शांडिल के साथ हुई। बैठक में संघ के पदाधिकारियों ने एनपीए की अधिसूचना वापस लेने की मांग की। पैराग्लाइडिंग अब कुल्लू के फ्लाइंग डोभी साइट से भी उड़ान भरेंगे मानव परिंदे, विधायक ने किया शुभ आरंभ। शनिवार को मनाली के विधायक भुवनेश्वर गौड़ ने साइट का विधिवत शुभ आरंभ किया। यहां पर मानव परिंदे उड़ते हुए नजर आएंगे। फ्लाइंग से उड़ान भरने के बाद पर्यटक डोभी में लैंड करेंगे। हिमाचल पूर्व भाजपा सरकार में स्तरोन्नत कम विद्यार्थी संख्या वाले नब्बे स्कूलों का घटा दर्जा। सरकार ने मिडिल में पंद्रह, उच्च में बीस और वरिष्ठ माध्यमिक स्कूलों में पच्चीस विद्यार्थियों के दाखिले न होने पर यह कार्रवाई की है। शनिवार को शिक्षा सचिव डॉक्टर अभिषेक जैना की ओर से इस बाबत अधिसूचना जारी की गई है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, हिमाचल की बेटियों ने कबड्डी में लगातार तीसरे साल जीता पदक। महिला कबड्डी के फाइनल मुकाबले में दो अंकों से चूककर हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की टीम ने रजत रजत पदक अपने नाम किया। इन खेलों में टीम का यह लगातार तीसरा पदक है। एचपीपीएटी आंसर की हिमाचल तकनीकी शिक्षा बोर्ड ने जारी की पैट की आंसर की। हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड के सचिव आर के शर्मा ने बताया कि पैट की आंसर की को बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दिया गया है। अभ्यर्थी वेबसाइट पर अपने प्रश्न पत्र के अनुसार आंसर की देख सकते हैं। एचपी हाईकोर्ट हिमाचल में जैविक संसाधनों के इस्तेमाल के लिए लेना होगा अनापत्ति प्रमाण पत्र। प्रदेश जैविक विविधता अधिनियम 2002 के कार्यान्वयन को हाईकोर्ट ने गंभीरता से लिया। अदालत ने आदेश दिए हैं कि वन, आयुष और कृषि विपणन बोर्ड की जैविक संसाधनों के इस्तेमाल के लिए जैविक बोर्ड से अनापत्ति प्रमाण पत्र लेना होगा। एसपीयू मंडी बीसीए पहले सेमेस्टर की परीक्षाओं का परिणाम घोषित, 113 हुए pass. Institute of management and information technology Kathog Jwalaji के 80 में से 16 पास, जबकि चौंसठ रिपेयर हुए। वहीं ज्ञान ज्योति इंस्टीट्यूट के दो विद्यार्थी पास और छत्तीस रिपेयर हुए हैं। एचपी सेक्रेटरीट सचिवालय कर्मियों के लिए आरडी, एफडीआर की ब्याज दर में बढ़ोतरी। अब आरडी में आठ फीसदी जबकि एफडीआर में आठ दशमलव पचास फीसदी ब्याज लगेगा। पहले आरडी में सात फीसदी जबकि एफडीआर में सात दशमलव पचास फीसदी ब्याज था। हिमाचल वेदर प्रदेश में इकतीस मई तक बारिश, बर्फबारी, ओलावृष्टि का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान, किसानों बागवानों को झेलना पड़ सकता है नुकसान। हिमाचल में इकतीस मई तक मौसम खराब रहने की आशंका है। मौसम विभाग ने प्रदेश में बारिश व ओलावृष्टि का अलर्ट जारी किया है। इस बारे में मौसम विभाग की ओर से येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। आंधी, तूफान व ओलावृष्टि से किसानों बागवानों को फसलों का नुकसान उठाना पड़ सकता है। धर्मशाला में जल्द शुरू होगा सीयू का काम, किशन कपूर बोले, पर्यावरण मंत्रालय ने निर्माण को दी मंजूरी। हिमाचल में एनटीटी भर्ती का रास्ता साफ, शिक्षा मंत्री ने कह दी बड़ी बात। हिमाचल प्रदेश में शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर का कहना है कि प्रदेश में एनटीटी भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। केंद्र से इस मुद्दे को चर्चा के करने के बाद प्रदेश सरकार ने यह फैसला लिया है कि एनसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्थान और 2014 से पहले इन संस्थानों से जिस भी प्रशिक्षु ने एक साल का डिप्लोमा किया है वे भी एनटीटी भर्ती के लिए पात्र होंगे। उन्होंने कहा कि यह मुद्दा काफ़ी लंबे समय से चला आ रहा है। दिल्ली में अभी केंद्रीय शिक्षा मंत्री के साथ इस मुद्दे पर खुलकर चर्चा हुई है। तो दोस्तों ये थी आज की सभी ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।